मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. शुरुआत करते हैं आज के Top5 खबरों की। महाराष्ट्र के ठाणे के घोड़बंदर रोड पर आम से भरा एक ट्रक पलट गया है। बताया जा रहा है कि इस ट्रक में करीब 12 टन आम की पेटियां लोड थी। ट्रक उत्तर प्रदेश से वाशी एपीएमसी मार्केट जा रहा था और ठाणे के घोड़बंदर रोड पर यह ट्रक जो है पलट गया। हादसा होने की वजह बताई जा रही है कि ड्राइवर को नींद लग गई थी और इस वजह से यह हादसा हुआ है। हालांकि इसमें किसी के घायल होने की खबर नहीं है। महाराष्ट्र के सोलापुर में एक नाबालिग बच्चे के साथ छेड़छाड़ का मामला सामने आया है। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि सड़क से गुजर रही नाबालिग से एक शख्स छेड़छाड़ कर रहा है। हालांकि इस पूरे मामले में पुलिस जो है कानूनी कार्रवाई कर रही है। महाराष्ट्र के नासिक में त्र्यंबकेश्वर में एक भयानक सड़क हादसे में दो लोगों की जान चली गई है। इस घटना की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। फुटेज में साफ देखा जा सकता है कि एक सफ़ेद रंग की कार से बाइक सवार की टक्कर हो जाती है और ये टक्कर इतना ज़बरदस्त था कि इस टक्कर में दो लोगों की मौत हो गई है। लूटपाट करके भाग रहा शख्स रोड के किनारे खड़ी गाड़ी से टकरा गया और टक्कर होने की वजह से ये काफ़ी दूर जाकर गिरा और घटनास्थल पर ही इस व्यक्ति की मौत हो गई है। घटना महाराष्ट्र के पुणे की है। महाराष्ट्र के ठाणे में इमारत की टेरिस से स्लैब गिरने की घटना सामने आई है। बताया जा रहा है कि कलवा के खारे गांव में 35 से 40 साल पुरानी इस इमारत की टेरिस से स्लैब गिरने की खबर सामने आने के बाद मौके पर दमकल और आपदा प्रबंधन की टीम भी पहुंच गई है। हालांकि इमारत में मौजूद 12 फ्लैट को जो है खाली करा दिया गया है। इस, इन सभी परिवारों को एक स्थानीय स्कूल में शिफ्ट किया गया है। वहीं इस हादसे में किसी के भी घायल होने की खबर सामने।